बट मैं क्यों परमानेंट करता हूँ, मैं कैजुअल क्यों नहीं करता? इवन uh, मैं अगर कैजुअल करूँगा तो मेरी अर्निंग ऑब्वियसली ज़्यादा होगी, तो मैं क्यों परमानेंट जॉब कर रहा हूँ? मैं आपको डिफ्रेंशिएट करता हूँ दोनों चीज़ें। तो जो मेरा ओवरऑल निकलता है मंथ का, जो मेरा पैकेज आता है salary का, वो मेरा अर्निंग होती है फाइव टू सिक्स थाउजेंड, मतलब पाँच से छः हज़ार डॉलर मेरी है वो income आ जाती है। बिकॉज अभी मेरे पास फुल वर्किंग राइट्स हैं, तो मैं uh, जितना मर्जी चाहे काम कर सकता हूँ till thirty first of December. Hi hello everyone, this is Anil here and welcome back to my YouTube channel. तो आज मैं बात करने जा रहा हूँ एक इंटरनेशनल स्टूडेंट की जॉब के बारे में और उसके expenses के बारे में। मैं खुद बताऊंगा मेरा एक्सपीरियंस और मैं क्या जॉब करता हूँ और मेरी कितनी salary आती है मंथली और कितने मेरे expenses होते हैं। एज ए इंटरनेशनल स्टूडेंट आप कितना अर्न कर सकते हो, कितने आपके expenses होंगे, कितनी आपकी सेविंग होगी। तो इस वीडियो से आपको काफ़ी जो आपका एक है कैलकुलेशन आ जाएगी आपको कि आप मंथ के एंड में कितना सेव कर सकते हो और आपकी जो फीस है वो निकाल सकते हो या नहीं निकाल सकते हो। तो स्टार्ट करते हैं वीडियो को। और स्टार्ट करने से पहले अगर आपने मेरे चैनल को लाइक नहीं किया तो प्लीज़ लाइक कर दें, सब्सक्राइब कर दें और अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर कर दें। तो स्टार्ट करते हैं विदाउट वेस्टिंग ऑफ टाइम। तो मैं स्ट्रेट फॉरवर्ड बात करता हूँ, आ, कोई घुमा फिरा के बात नहीं करूँगा। मैं सबसे पहले आ, मेरी बात करता हूँ कि मैं क्या जॉब करता हूँ और कितनी मेरी आ, जो अर्निंग है वो मंथली होती है। आ, जो मैं अभी जॉब कर रहा हूँ, मैं आ, india से एक आर एन हूँ, रजिस्टर्ड नर्स।
तो अभी मैं जॉब कर रहा हूँ as a assistant of nurse.
तो मैं अगर बात करूँ मेरे पे रेट की, तो पे रेट देखिए इसमें ना दो तीन डिफरेंट डिफरेंट सिनेरियोज होते हैं, तो मैं आपको वो एलेबोरेट करता हूँ कि वो कैसे कैसे है। जैसे अगर आप पार्ट टाइम जॉब कर रहे हो या परमानेंट कर रहे हो, कैजुअल कर रहे हो, तो अलग अलग उसका सिनेरियोज होता है। तो जैसे अभी मैं जॉब कर रहा हूँ, तो मैं एक मेरी जॉब है वो परमानेंट जॉब है जहाँ पे मैं करता हूँ, तो वहाँ पे वो जो उनका बेस रेट है वो मुझे क्या देते हैं, ट्वेंटी फोर और कुछ सेंट देते हैं, ऑलमोस्ट ऑलमोस्ट ट्वेंटी फाइव डॉलर वो मुझे पर आवर के हिसाब से पे करते हैं as a assistant of nurse के। ट्वेंटी फाइव डॉलर आवर मेरे वो हो गए। और यहाँ पे क्या होता है, अगर आप नाइट शिफ्ट करते हो तो उसका क्या आपको अलग से नाइट का वो पे रेट मिलता है। मॉर्निंग, आफ्टरनून और नाइट शिफ्ट तीनों का जो पे रेट होते हैं, बेसिस होते हैं, वो डिफरेंट डिफरेंट होते हैं। तो उसमें नाइट में वो चार डॉलर और इंक्लूड करते हैं, तीन से चार डॉलर आपके जो नाइट के वो सब चार्ज होते हैं वो उसमें इंक्लूड होते हैं, तो मीन ट्वेंटी एट डॉलर। और इसके अलावा अगर आप कैजुअल कर रहे हो, मीन परमानेंट नहीं है, पार्ट टाइम है, तो उसका भी मैं सिनेरियो बताऊंगा। मीन ट्वेंटी एट डॉलर पर आवर के हिसाब से हो गया। बट क्या फ़ायदा हुआ, क्यों मैं परमानेंट कर रहा हूँ, मैं कैजुअल भी कर सकता हूँ, उसमें मेरी अर्निंग ज़्यादा होगी। तो कैजुअल का मैं आपको सिनेरियो बताता हूँ कि ट्वेंटी फोर डॉलर आपका तो वो हो गया और आपके सब चार्जेस हो गए फोर डॉलर, तो ट्वेंटी एट डॉलर वो हो गए। और उसके अलावा आपकी जो कैजुअल लोडिंग होती है वो तीन से पाँच डॉलर वो आपकी अलग से जाती है। तो मीन क्या हुआ कि आपका जो पे रेट हो गया ऑलमोस्ट ऑलमोस्ट थर्टी थ्री थर्टी थ्री और थर्टी फोर डॉलर के समथिंग हो गया जब आप एक कैजुअल बेस पे जॉब करते हो कहीं पे। बट मैं क्यों परमानेंट करता हूँ, मैं कैजुअल क्यों नहीं करता? इवन मैं अगर कैजुअल करूँगा तो मेरी अर्निंग ऑब्वियसली ज़्यादा होगी, तो मैं क्यों परमानेंट जॉब कर रहा हूँ? मैं आपको डिफ्रेंशिएट करता हूँ दोनों चीज़ें। देखिए परमानेंट अगर आप जॉब कर रहे हो तो परमानेंट में आपको एक स्टेबिलिटी होती है, आप क्या मेंटली आपको ये चीज़ पता होती है कि आज मेरी जॉब है वो फिक्स है और मैंने वहाँ पे जाना है। और कैजुअल में आपको ये होता है कि आपकी जो जॉब होती है वो फिक्स नहीं होती, कभी भी आपको वो शिफ्ट दे सकते हैं। इसमें जब आप कैजुअल लोडिंग लेते हो तो उसमें क्या होता है, आपका जो कॉन्ट्रैक्ट साइन होता है उसमें यही मेंशन होता है कि जब हम चाहेंगे तब आपको शिफ्ट देंगे, अगर शिफ्ट नहीं होगी तो हम आपको शिफ्ट नहीं भी देंगे। तो उसमें ये प्रॉब्लम होती है कैजुअल में। बट अगर आप परमानेंट कर रहे हो तो उसमें बेनिफिट है आपको ऑब्वियसली। तो उसमें क्या होगा कि आप एक तो आपकी शिफ्ट है वो परमानेंट होगी, और उसके अलावा अगर आप कोई सिक कॉल ले रहे हो, कोई भी अगर आपको ज़रूरी काम हो गया किसी वजह से आप नहीं जा रहे, तो आप सिक कॉल कर दो और वो टोटली आपकी पेड होगी। मीन घर बैठे आपकी जो है salary जितनी आपकी आती है उतनी salary आएगी। जो नॉर्मल बेस रेट होता है ट्वेंटी फाइव डॉलर वो आपको क्या है पे करेंगे। और उसके अलावा अगर आप आ, अपनी होम कंट्री में वापस जा रहे हो लाइक लीव लेके, तो आप एनुअल लीव के लिए अप्लाई कर सकते हो। एनुअल लीव आपकी अप्रूव होती है और उसमें भी आपका जो बेस रेट होता है वो आपको पे करेंगे, मीन आपकी एनुअल लीव भी पेड होगी। तो ये तो हुआ डिफ्रेंशिएट कि कैजुअल और उस दोनों में क्या डिफरेंट है, परमानेंट में और कैजुअल में। तो इससे हो गया। और जब आ, मैं अभी फ़िलहाल दो जॉब करता हूँ, दोनों ही मैं जॉब एज केयर में करता हूँ, तो अदर मैं जहाँ पे करता हूँ वो मेरी कैजुअल है। तो वहाँ पे क्या है, ये सिनेरियो है कि वहाँ से मैं, मेरा मन हुआ तो मैंने शिफ्ट पिक कर ली, उनके पास शिफ्ट अवेलेबल हुई तो उन्होंने मुझे शिफ्ट दे दी, ये वहाँ का सिनेरियो रहता है। बट वहाँ पे जो पे रेट है वो ज़्यादा रहता है ऑब्वियसली। और इसके अलावा मैं बताऊँ आपको तो जैसे वीक डेज़ होते हैं मंडे टू फ्राइडे, वो ऑब्वियसली आपका जो नॉर्मल पे आएगा, और जो वीकेंड्स होते हैं उसमें आपका जो पे रेट होता है वो ज़्यादा होता है। तो वीकेंड्स में कितना ज़्यादा होता है, जो आपका सैटरडे का होगा उसमें आपका 50 परसेंट वो एक्स्ट्रा पे करते हैं, और आपका जो संडे का होगा उसमें 75 परसेंट एक्स्ट्रा करते हैं। मीन जो आपकी salary होगी उसका 50 परसेंट ऑन सैटरडे और संडे को 75 परसेंट। तो मेरा हो गया लाइक अगर मैं सैटरडे को जॉब कर रहा हूँ तो मेरा 35 के समथिंग वो मुझे पे करेंगे, और अगर मैं जा रहा हूँ मेरा नेक्स्ट डे संडे को तो वो फोर्टी प्लस है मेरा जितना भी आएगा। आ, तो मीन ये हुआ कि टोटल मैं अगर कैलकुलेट करता हूँ मेरा, और एक चीज़ और यहाँ पे आपकी जो पे रेट है वो आपकी वीकली आती है आपके अकाउंट में। आ, अगर आप टी एफ एन पे जॉब कर रहे हो तो आपकी जो पे है वो वीक टू वीक आएगी। आ, अगर एज केयर वगैरह में या कुछ अदर जॉब कर रहे हो तो वहाँ पे आपकी है वो फोर्टनाइटली आती है, अदरवाइज़ आपकी जो पे होती है वो वीकली आती है। तो उसमें आपको टैक्स भी पे करना पड़ता है।
टैक्स अगर आप डिडक्ट करोगे तो टैक्स का ये सिनेरियो होता है कि अगर आपकी salary 18,200 है, मतलब 18,200 डॉलर है, तो आपको कोई भी टैक्स नहीं पे करना। और अगर इससे ज़्यादा है तो आपको 19 परसेंट ऑलमोस्ट ऑलमोस्ट आपकी salary का 20 परसेंट आपको टैक्स पे करना पड़ता है गवर्नमेंट को। आ, मैं एक अलग से वीडियो बनाऊंगा पूरी टैक्सेस के बारे में, उसमें मैं इलेबरेट करूंगा, पूरा डिस्क्राइब करूंगा कि कैसे टैक्स होता है और कैसे आप कैलकुलेट कर सकते हो। बट इसमें अपने बात करते हैं सिर्फ ओनली ऑन salary की। तो जो मेरा ओवरऑल निकलता है मंथ का, जो मेरा पैकेज आता है salary का, वो मेरा अर्निंग होती है फाइव टू सिक्स थाउजेंड, मतलब पाँच से छः हज़ार डॉलर मेरी है वो income आ जाती है। बिकॉज़ अभी मेरे पास फुल वर्किंग राइट्स हैं तो मैं जितना मर्जी चाहे काम कर सकता हूँ टिल थर्टी फर्स्ट ऑफ दिसंबर। तो उसमें क्या है मेरा मतलब, मैं मान के चलूँ अगर इंडियन रुपीज़ में अगर अपने कन्वर्ट करते हैं उनको, तो आप मान के चलो कि ढाई से तीन लाख रुपए ऑलमोस्ट ऑलमोस्ट मेरी जो वन मंथ की salary है आ, वो उसमें आती है। एज ए स्टूडेंट यहाँ पे प्रोफेशनल जॉब करना थोड़ा मुश्किल होता है। आ, आपको यहाँ पे वो नहीं है कि अगर आप कोई छोटा काम कर रहे हो या बड़ा काम कर रहे हो, सभी को इक्वल रिस्पेक्ट मिलती है। चाहे आप कोई भी क्लीनिंग भी कर रहे हो तो आपको जो रिस्पेक्ट है यहाँ पे इक्वल होती है, कोई रेसिज्म नहीं होता। इवन लोग बोलते हैं कि australia में रेसिस्ट ज़्यादा है, रेसिस लाइक रेसिज्म वहाँ पे करते हैं, बट ऐसा कुछ नहीं है। बट आपको प्रोफेशनल जॉब हो सकता है नहीं मिले, होती है नो डाउट की जॉब होती है, बट एज ए जब आप स्टूडेंट आते हो तब आपको यही जो like second class third class अपने बोल सकते हैं, वो जॉब आपने करनी पड़ती है। उसमें आ, क्या जॉब्स हो सकती हैं अगर आप करोगे तो, जैसे क्या होता है कि आप आ, कोई भी रेस्टोरेंट पे जॉब कर सकते हो। उसके अलावा यहाँ पे मैकडी हो गया, सबवे हो गया, केएफसी हो गया, वहाँ पे जाके आप जॉब कर सकते हो। और इसके अलावा जो सुपर मार्केट्स होते हैं, कॉल्स हो गया, यहाँ पे जो के मार्ट हो गया, वहाँ पे जाके आप जॉब अप्लाई कर सकते हो। वहाँ पे शॉप होती है, वहाँ पे आप क्या अपनी जॉब अप्लाई कर सकते हो। उसके अलावा अगर बॉयज़ है तो उनके लिए ट्रकिंग जॉब है, यहाँ पे जो छोटे ट्रक्स आते हैं एम आर ट्रक, तो वो उनको मिल जाते हैं इजीली। और एक ना ये सुपर मार्केट में ट्रॉली पुशिंग का काम होता है, जो ट्रॉलीज होती हैं अपने जब सामान बाय करने जाते हैं वो ट्रॉलीज उनका कलेक्ट करके और उनका एक बना होता है वहाँ पे रखनी होती है, तो वो भी आप जॉब कर सकते हो। तो मैं बात करूँ एज ए स्टूडेंट जो अभी आ रहे हैं, रिसेंटली आ रहे हैं, तो आपको भी पता है फर्स्ट ऑफ जुलाई से आप ओनली ट्वेंटी फोर आवर्स जॉब कर सकते हो एज ए इंटरनेशनल स्टूडेंट। तो उसमें क्या सिनेरियो रहेगा, तो मैं एक चीज़ बताऊं कि अभी रिसेंटली गवर्नमेंट ने जो इनका नॉर्मल बेस रेट था वो ट्वेंटी वन डॉलर से ऑलमोस्ट ऑलमोस्ट ट्वेंटी फोर डॉलर कर दिया है। मतलब इन्होंने चार परसेंट चार डॉलर है वो इंक्रीमेंट लगा के आपका ट्वेंटी फोर, मतलब कहीं पे भी अगर आप जॉब करोगे, मैं पर्सनली रिकमेंड करता हूँ कि कोई भी ऑस्ट्रेलियन जो भी ऑर्गेनाइजेशन हो उनके साथ आप ट्राई करना कि वहाँ पे आपको जॉब मिले।
तो उससे क्या होता है, अगर आप कोई ऑस्ट्रेलियन ऑर्गेनाइजेशन के साथ काम करते हो तो वो ऑलवेज रूल्स हैं वो फॉलो करते हैं और जो आपका पे रेट होगा वो आपको एक्यूरेट पे करेंगे। अभी लाइक जैसे मैंने बताया कि वो ट्वेंटी फोर डॉलर आवर आपका जो बेस रेट है वो आपको क्या है वो पे करेंगे। तो इससे आपका भी बेनिफिट होगा बिकॉज ऑलरेडी आपके पास ट्वेंटी फोर आवर जो है जॉब करने के लिए इन ए वीक, तो आप उसका है वो प्रॉपर बेनिफिट लीजिए। इसके अलावा अगर मैं बात करूँ जब आपके सेमेस्टर ऑफ होते हैं तो उसमें क्या आप अर्निंग कर सकते हो अच्छी। जो फेब इंटेक होता है उसमें आपको इतना टाइम नहीं मिलता, बट जो जुलाई इंटेक होता है अगर उसके बाद जो थ्री टू फोर आपको मंथ्स हैं वो मिल जाते हैं ईजीली अर्निंग करने के लिए, और उसके अंदर आप है वो क्या है अच्छी जॉब कर सकते हो, मीन फुल टाइम वर्क कर सकते हो और अच्छी है वो अर्निंग कर सकते हो। तो उसमें आप क्या अपने हिसाब से कैलकुलेट कर सकते हो तो कितना आपका रहेगा। मीन मैंने आपको बता दिया कि जो आपका नॉर्मल पे रेट होगा वो ट्वेंटी फोर डॉलर आवर होगा, और उसके अलावा अगर आप कैजुअल करते हो तो तीन से चार डॉलर इंक्लूड कर लेना कि उसमें आपकी कैजुअल लोडिंग है वो इंक्लूड होती है। तो जॉब्स मैंने आपको ऑलरेडी बता दी कि आप क्या क्या जॉब कर सकते हो एज ए स्टूडेंट यहाँ पे आके, और उस, उस उसके अलावा मैंने ये भी बता दिया कि आप कितने आपको टैक्स पे करने पड़ते हैं। तो बात करता हूँ एक छोटा सा कंपैरिजन की आ, कितना आपका खर्चा आता है टोटल। तो जॉब अपॉर्चुनिटीज़ हैं, ऐसी बात नहीं है नहीं है जॉब्स अगर आप सर्च करते हो तो मिल जाती है। जैसे मैंने बताया कि मेरी ऑलमोस्ट ऑलमोस्ट वो फाइव टू सिक्स थाउजेंड है जो income है वो आ जाती है एक मंथ की। तो उसके अलावा मैं expenses की बात करूँ तो सबसे बड़ा यहाँ पे जो खर्चा होता है वो होता है स्टूडेंट का एक रेंट का। तो अगर आप एक रूम भी लेके रहते हो, घर की तो बात ही छोड़ दो, अगर रूम भी आप लेके रह रहे हो तो आपको 500 टू सिक्स हंड्रेड मिनिमम आपको क्या है रूम रेंट का पे करना पड़ता है। और उसके अलावा आप मान के चलो कि चार सौ पाँच सौ डॉलर आपकी ग्रोसरी है वो उसमें चली जाती है। और उसके अलावा अगर आपके पास कार वगैरह है तो वो expenses उसमें अलग से आप ऐड कर लो अपने हिसाब से। तो ये हो गया कि नो डाउट है सेविंग है, ऐसा नहीं है कि सेविंग नहीं है। अगर मैं मान के चलूँ कि अगर मेरी सिक्स थाउजेंड मैं अर्न कर रहा हूँ एक मंथ का और मेरी जो expenses हैं वो आ, मैं थाउजेंड मैंने क्या है मेरा ग्रोसरी का और उसका क्या है वो मैंने आ, कर दिया, और उसके अलावा मेरे फाइव हंड्रेड है जो एक्स्ट्रा कुछ खर्चे हैं मेरे कार के और वो सब अगर मैं मान के चलूँ मीन पंद्रह सौ डॉलर मैंने क्या किया आ, मेरा जो expenses है वो निकाल लिए अलग से मेरे सिक्स थाउजेंड से। तो उसके अलावा भी फोर थाउजेंड फाइव हंड्रेड आपको क्या है आ, मेरी जो है वो salary बचती है। मतलब क्या हुआ कि तीन लाख मैं अर्न कर रहा हूँ और तीन लाख अर्न करने के बाद में मान के चलो ज़्यादा से ज़्यादा क्या है मेरी आ, एक लाख का खर्चा आ रहा है। आ, मैं अगर इंडियन रुपीज़ में बात कर रहा हूँ कि एक लाख मेरा खर्चा आ रहा है तो दो लाख मेरी सेविंग हो रही है, उसमें से मैं मेरी फ़ीस पे कर सकता हूँ, मेरे कुछ अदर जो जो भी काम है वो मैं कर सकता हूँ।
तो ये था एक कंपैरिजन कि आप क्या जॉब कर सकते हो यहाँ पे और आपकी अर्निंग कितनी होती है। एक ऐसी बात नहीं है कि आ, आप अर्निंग कर सकते अर्न कर सकते हो, आपको जॉब भी मिल जाएगी, हंट करना होता है। देखिए दो साल का स्ट्रगल है, दो साल student life में आपको प्रोफेशनल जॉब नहीं मिलती, जो काम मिलता है वो करना पड़ता है। इवन आपको लेबर वर्क भी मिल रहा है, कंस्ट्रक्शन का मिल रहा है, कार वॉश का मिल रहा है कहीं पे भी, तो उसमें कर लीजिए। यहाँ पे वो तो मैंने बताया था पहले भी कि सबको इक्वल ही ये क्या ट्रीट करते हैं। वो नहीं है कि अगर आप कार वॉश कर रहे हो तो आपकी कोई वैल्यू नहीं है, वैल्यू सभी की एक है, चाहे कोई कोई भी स्ट्रीम हो यहाँ पे। तो काम कोई छोटा मोटा नहीं होता, आपको पैसे से मतलब, आपको अर्निंग से मतलब है, तो आपको expenses भी निकालने होते हैं। तो उसके हिसाब से और एक अलग सा सिनेरियो सभी पूछ लेते हैं कि कैश पे जो मिल जाएगी, कैश पे काम मिल जाएगा। अगर कैश पे, चलो मैं सपोज़ करो, आप भी सपोज़ करो कि चलो कैश पे जो मिल भी गया तो कैश पे आपको कितना पे कर देंगे, fourteen dollar fifteen dollar maximum आपको वो क्या है पे करेंगे। और उसके अंदर जो आपका हरास होगा तो वो तो आप आ, कर लेना इमेजिन कि कैसा होगा जहाँ पे भी आप जा रहे हो। ऑब्वियसली अगर कोई कैश में आपको पे करेगा तो वो आपका जो आपसे काम है वो डबल ट्रिपल काम निकालने की सोचेगा, बिकॉज आपको वो कैश पे कर रहा है। और ये जो वे है वो टोटली इलीगल है। इनकेस कल को इमिग्रेशन अगर आप कहीं पे इंस्पेक्ट करता है और आप, आप वहाँ पे क्या है जॉब करते फाइंड आउट हो जाते हो, तो जो आपको पे कर रहा था वो भी ट्रबल में और आपकी लाइफ तो ऑब्वियसली ट्रबल में होगी, बिकॉज अपने यहाँ पे क्या टेम्प्रेरी है, परमानेंट नहीं है। तो मैं यही सजेस्ट करता हूँ कि जब तक आपके वर्किंग आवर्स लाइक 24 आवर्स है तो 24 आवर्स ही जॉब कीजिए, उसके अलावा आप स्टडी पे फोकस करो। और उसके अलावा जब आपके ब्रेक्स आते हैं, स्टडी ब्रेक्स आते हैं, तो उसमें आप क्या अर्निंग करो कि जो फाइंड आउट करके रखो और जितनी अर्निंग हो सकती है उसमें आपके पास फुल वर्किंग राइट्स होते हैं। तो ये सिर्फ दो साल के लिए है कि दो साल आपको स्ट्रगल करना पड़ता है एज ए स्टूडेंट। इवन मैंने भी किया था, जो सभी आते हैं वो भी करते ही हैं। मैं खुद स्टूडेंट हूँ, मैं समझ सकता हूँ आपकी कंडीशन। एक मिडिल क्लास फैमिली से उठ के आना और यहाँ पे आके इतना वो सब कुछ करना तो एक ईजी नहीं है स्टूडेंट के लिए, सब कुछ मैनेज करना पड़ता है। बट दो साल के बाद आपके पास फुल वर्किंग राइट्स होते हैं, लाइक थ्री टू फाइव ईयर का आपका जो है टी आर होता है, वर्क वीज़ा होता है, उसमें आप अच्छी अर्निंग कर सकते हो, जितना आपके ड्रीम्स हैं वो पूरे कर सकते हो, अर्निंग करके कुछ भी कार बाय कर सकते हो, फैमिली के ड्रीम्स पूरे कर सकते हो। तो नो डाउट कि australia बुरा है, australia ओवरऑल अच्छा है, आपको expenses भी है तो उसके साथ साथ जो आपकी salary है, income है, वो भी बहुत अच्छी है। तो best of luck for all of you for your bright future. और उम्मीद करता हूँ कि इस वीडियो से आपको आइडिया हो जाएगा कि आप कितने अर्न कर सकते हो, कितनी मेरी salary है, क्या मैं जॉब करता हूँ, ये भी मैंने आपको बताया। सिर्फ मैंने ये वीडियो बनाई आपको मोटिवेट करने के लिए कि आप डीमोटिवेट ना हो और आपको मोटिवेशन मिले इस वीडियो से। यही मेरा पर्पज़ है इस वीडियो को बनाने का, और मेरा कोई मीन नहीं है कि मैं आपको लाइक डीमोटिवेट कर रहा हूँ या कुछ भी कर रहा हूँ। जो सेल्फ कॉन्फिडेंस होता है उससे कोई बड़ी चीज़ नहीं होती, तो आप कुछ भी कर सकते हो। तो अगर आपको इससे रिलेटेड या कोई भी क्वेरी चाहिए तो आप मुझे डीएम कर सकते हो मेरे इंस्टा पे, मैं लिंक डाल दूंगा डिस्क्रिप्शन में। मेरा टेलीग्राम का ग्रुप है, आप वो ज्वाइन कर लें। आपको कोई भी क्वेरी होती है तो आप वहाँ पे क्या है ज्वाइन कर सकते हो। और अगर आपने मेरे चैनल को लाइक नहीं किया तो प्लीज़ लाइक कर दें, शेयर कर दें और सब्सक्राइब ज़रूर कर देना। Thank you so much.